चलिए आज इस टॉपिक में क्या देखेंगे, कंपनी लॉ का एक और topic that is book building. होता क्या है बुक बिल्डिंग, ये देखिए। कंपनी अपने शेयर्स को जब इशू करती है ना, देखिए जो बिजनेसमैन होते हैं उनको क्या पता होता है इतना शेयर्स वगैरह के बारे में, उसे तो पैसे की जरूरत होती है तो उसे पता चल जाता है यहाँ से। तो कंपनी की, इन कंपनी की हेल्प करने के लिए, हेल्प करने के लिए बड़े-बड़े बैंकर्स आ जाते हैं कि हम मदद कर देते हैं आपके शेयर्स को इशू करने में, और बदले में उनको क्या चाहिए होता है, कमीशन चाहिए होता है। तो मान लेते हैं, मैं अपनी कंपनी का एग्जांपल ले लेता हूं, एक्स के डी लिमिटेड कंपनी जो है ये चाहती है कि हम शेयर्स को इशू करें, लेकिन यार शेयर्स का प्राइस क्या होगा? प्राइस का मतलब कि मार्केट में कितना एक्सेप्टेबल है मेरा प्राइस। तो मैं जानना चाहता हूं कि मेरी कंपनी का एक शेयर लोग बाग कितने का खरीदना चाहते हैं। फिर इनके जो एक्सपर्ट होते हैं, बैंकर के बैंकर जो होते हैं, बैंक मैनेजर या बुक मैनेजर कहते हैं इसको, ये एक्सपर्ट होते हैं, ये एक प्राइस सेट करते हैं कि भैया इतने का हो सकता है, इतने से इतने। हर एक एक्सपर्ट अलग-अलग बताता है। तो इनका प्राइस कुछ होता है इतने से इतना। जैसे मान लेते हैं कि 200 से लेके 300 हो सकता है प्राइस। भाई एक ने बोला भाई नहीं कंपनी अच्छी है, 300 से 350 प्राइस होगा। एक ने बोला पागल है क्या, 350 से लेके देखिए 400 तक इसका प्राइस पब्लिक खरीद लेंगे। एक ने बोला तुम सब पागल हो, ये 500 से लेके 800 के बीच में बिकेगा। तो हर एक का अपना अपना एक राय है। तो ये बैंकर वगैरह क्या करती है, बुक बिल्डिंग के थ्रू पब्लिक को बोलती है आप हमारे शेयर्स को खरीदना चाहते हो, हम इशू करने वाले हैं, आप बिड लगाइए, आप कौन सा प्राइस खरीदोगे। तो सबसे पहले जो इसने बोला था ना कि 200 से 300 का प्राइस होगा, तो ये प्राइस और ये प्राइस, इसके अंदर इसको बोला जाता है फ्लोर प्राइस, इसको फ्लोर प्राइस बोला जाता है। और ये हमारा एंड प्राइस होता है एक तरीके से ना, कि इससे ऊपर नहीं जाएगा। और इसके बीच का जो डिफरेंस होता है ना, जैसे मैंने बोला कि भाई कि आपका जो प्राइस होगा ना वो पांच रुपए पांच रुपए के बीच में डिफरेंस आएगा, जैसे पांच पांच रुपए का राउंड फिगर करते हैं ना पांच के, इसको बोला जाता है टिक प्राइस। के अगर शेयर होल्डर बिड लगाता है, आपको लगाना है 200 से 300 के बीच में, तो आप 201 रुपए नहीं लगा सकते, 205 लगाना पड़ेगा बिड। इसके बाद आपको 206 नहीं लगा सकते, 210 लगाना होगा। 200 आप इक्यावन नहीं लगा सकते, 255 लगाना पड़ेगा। यानी पांच पांच के मल्टीपल में आपको बिडिंग करनी पड़ेगी। अब हुआ यूं कि मान लिया जाए यहां से लेके यहां तक में शेयर्स देखेंगे, यहां पे 2 लाख एप्लीकेशन आ गए, यहां 3 लाख आ गए, यहां 1 लाख आ गए, यहां 80,000 आ गए।
तो अब जहाँ पे सबसे ज्यादा एप्लीकेशन आया ना, हमें पता चल गया कि भैया इसी को इशू किया जाएगा। तो इससे पहले वाले जितने हैं पुराने वाले, इनको कर देंगे रिजेक्ट और इन सभी को हम एक्सेप्ट कर लेंगे और बोलेंगे भैया अब फिर से हम अब शेयर्स को इशू करेंगे। तो बुक बिल्डिंग बेसिकली क्या है, अपनी कंपनी का प्राइस को जानना कि कितने प्राइस में हमारी कंपनी का शेयर इशू हो सकता है। और फिर हम लोगों को बोलेंगे कि भैया हमारी कंपनी के शेयर्स अप्लाई करिए, और शेयर्स जब अप्लाई करेगा तो उनको प्रोराटा बेसिस पे यानी रेशो के बेसिस पे उनको शेयर दे दिया जाएगा। तो that is called book building. तो बुक बिल्डिंग और रेड हेरिंग Prospectus बिल्कुल सेम काम करती है। रेड हेरिंग Prospectus में भी कभी भी नहीं बताया जाता कि आपका शेयर्स कितने का होगा, बस प्राइस बैंड डन कर देते हैं। तो होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा कि बुक बिल्डिंग क्या है, बहुत छोटा सा है, आपको पढ़ना है। और इसके अंदर फिक्स भी होता है हमारा और एक होता है हमारा जो चेंज होता है। तो एक बार फटाफट से देख लेते हैं बुक बिल्डिंग है क्या, आपको क्लियरली पता चल जाएगा। देखिए, चलिए सर, अ कंपनी में रेज कैपिटल यानी शेयर्स इशू करना चाहती है in the primary capital market, यानी सर आईपीओ के थ्रू, इनिशियल पब्लिक ऑफर यानी आईपीओ, राइट इशू करना चाहती है या प्राइवेट प्लेसमेंट करना चाहती है IPO. Largest source of fund of the primary capital market are basically invitation by the company to the public, मतलब पब्लिक को इनविटेशन दे रहे हैं कि भैया हमारी कंपनी के शेयर खरीदो। Subscribe the security offer through the prospectus. A company can make public offering through fix price. Fix price के अंदर क्या होता है कि भैया तीन सौ रुपए का है, अब देखते हैं कितने एप्लीकेशन आते हैं। अब पता चला कि भाई बहुत सारे एप्लीकेशन आ गए तो तीन सौ का ही दे देंगे। और एक होता है हमारा book building price, book building method. तो बुक बिल्डिंग मेथड में क्या होता है, या फिर दोनों कॉम्बिनेशन कर देते हैं। बुक बिल्डिंग में हम क्या बोलेंगे कि भैया तीन सौ से लेके चार सौ के बीच में आप अप्लाई कर सकते हो, आप अपनी बिड लगा दो उसके अंदर। या दोनों हो सकता है, भैया सत्तर परसेंट शेयर तो तीन सौ से लेके चार सौ पर चार सौ के बीच में बिकेगा और तीस परसेंट शेयर तो हम साढ़े तीन सौ का ही बेचेंगे, दोनों मिला के, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ये भी आता है कि सर क्या मैंने बोला कि तीन सौ से और चार सौ, ये तो बुक बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट हो गया, क्या कंपनी इनका बीच का प्राइस ना रख के सिर्फ एक प्राइस रख दे, जैसे फिक्स प्राइस होता है उसमें कर सकती है? मैंने बोला तीन सौ का ही होगा, क्या बुक बिल्डिंग हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। जब आ, दो हज़ार दो की बात है, ये शायद दो हज़ार दो की बात है, एयरटेल ने अपना इस तरीके से बुक बिल्डिंग करा था, कोई प्राइस बैंड नहीं दिया था, भैया मेरी कंपनी का शेयर इतने का और इतने का रहेगा आपका, ठीक है। तो ये था हमारा सारा का सारा केस लॉज और हमारा बुक बिल्डिंग। तो Prospectus चैप्टर हमारा लगभग लगभग खत्म हो गया है, लगभग क्या हंड्रेड परसेंट ही खत्म हो चुका है।